हेलो स्टूडेंट्स, मैं डॉक्टर इंदु सहारन एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ आज की हमारी हिंदी की कक्षा में। आज हम करेंगे सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय की प्रसिद्ध कविता कितनी नाव में कितनी बार। इस कविता के माध्यम से अज्ञेय जी विदेशी चकाचौंध की अपेक्षा भारतीय संस्कृति की श्रेष्ठता और भारतीय जीवन मूल्यों की को श्रेष्ठ सिद्ध कर, करना चाहते हैं। इस कविता में हम देखेंगे कि किस प्रकार विदेशी सभ्यता और संस्कृति ने अज्ञेय को बार बार प्रभावित किया, परंतु जब ये उस सभ्यता से इनका सामना हुआ, या उस सभ्यता को जानने का प्रयास किया, तो इन्होंने पाया कि भारतीय सभ्यता और संस्कृति ही विश्व में सर्वश्रेष्ठ है। तो आइए हम इसका व्याख्या भाग करते हैं। देखिए, जैसे कि कविता का शीर्षक है कितनी नावों में कितनी बार। ये प्रिंटिंग मिस्टेक है थोड़ी, लेकिन मैंने इसके प्रारंभ में इसका शीर्षक डाल दिया है कितनी नावों में कितनी बार। देखिए, यहाँ इस प्रारंभ में इसका थोड़ा कविता के बारे में बताया गया है कि कितनी नावों में कितनी बार कविता में कवि के जीवन के उत्थान और पतन व आंख मिचौनी मिचौनी का चित्रण है। देखिए, उत्थान यानी आगे बढ़ना, पतन यानी किसी चीज़ का विनाश होना, दोनों ही चीज़ें। कवि अपने जीवन में आगे भी बढ़े हैं और वापस लौट कर भी आए हैं। उन्हीं सब चीज़ों की उसी आंख मिचौनी का चित्रण यहाँ पर है, यानी जीवन में आने वाले उतार चढ़ाव हम इसको कह सकते हैं। अज्ञेय जी मानते हैं कि जीवन में निरंतर द्वंद्व रहता है, यानी हमेशा हमारे जीवन में द्वंद्व का मतलब है विचारों की उथल पुथल, लड़ाई। किसकी लड़ाई? विचारों की आपसी लड़ाई, आपसी जो द्वंद्व है वो हमेशा बना रहता है। कभी हमारे जीवन में आशा है तो कभी निराशा है, कि कभी तो हम इतने आशावान हो जाते हैं, आगे बढ़ने के बारे में सोचते हैं या जीवन में कुछ नया पड़ाव आता है तो उसके लिए उत्साहित हो जाते हैं, लेकिन कभी-कभी जीवन बहुत निराशा से भर जाता है। वैसे ही कभी अंधकार और कभी प्रकाश है, यानी जीवन के दोनों पक्षों का चित्रण इस कविता में वो करना चाहते हैं। तो आइए इसकी व्याख्या करते हैं। कितनी दूरियों से कितनी बार, कितनी डगमग नावों में बैठकर। इसमें अज्ञेय जी ये कहना चाहते हैं कि मैं कितनी बार, कितनी ही दूरियों से, कितनी दूर दूरियों से यानी दूर से, कितनी ही बार, अनेक बार, कितनी डगमग नावों में बैठकर, कितनी ही डगमग यानी डगमग, डगमग जो जल में चलने वाली नाव होती है, डगमगाती हुई नाव होती है, उसमें बैठकर क्या बताना चाहते हैं कि मैं कितनी ही बार किस लिए गया हूँ नावों में बैठकर? अब नावों में बैठकर जाने का मतलब है कि विदेशों के सफ़र पर गया हूँ। मैं तुम्हारी ओर आया हूँ, तुम्हारी ओर आया हूँ अर्थात मैं तुम्हें प्राप्त करने के लिए। किसको प्राप्त करने के लिए? जीवन की सत्यता को प्राप्त करने के लिए, जीवन की सच्चाई को ढूँढने के लिए तुम्हारी ओर आया हूँ। किसकी ओर गए हैं? विदेशी सभ्यता की ओर आकर्षित हुए हैं, क्योंकि अज्ञेय जब भारत देश में है तो उन्हें लगता है कि विदेशी सभ्यता या विदेशी जो लोग हैं या विदेशी जो देश हैं, वहाँ पर वहाँ की जो संस्कृति है वो उसमें शायद हमारी संस्कृति से कुछ अच्छा है, कुछ नया है। लेकिन ओ मेरी छोटी सी ज्योति, अपने अंतर्मन की आवाज़ को कहते हैं, आत्मा रूपी आवाज, आत्मा रूपी ज्योति को कहते हैं कि ओ मेरी छोटी सी ज्योति, अर्थात मेरी जो नन्ही आत्मा है उसके बारे में वो यहाँ बात कर रहे हैं। देखिए, प्रारंभ में वो कहते हैं कि कितनी ही दूर से, कितनी ही बार, अनेक बार उन्होंने प्रयास किया है उस विदेशी सभ्यता और संस्कृति को जानकर और जानने के लिए, और उसे जानने के लिए वो कैसे गए हैं, अनेक बार नाव में बैठकर वहाँ जाने का प्रयास भी किया है और वहाँ गए भी हैं। तुम्हारी ओर आया हूँ, यानी वहाँ गए हैं। ओ मेरे जीवन की ज्योति, कि मेरी नन्ही आत्मा, मेरी आत्मा क्या कहती है कि विदेशों में जो सभ्यता है या जो संस्कृति है उन, उनके बारे में जानने के लिए या मन में जो दुविधाएँ हैं, मन में जो प्रश्न है उनके बारे में जानने के लिए उन्होंने कितनी ही बार विदेशों की यात्रा की है। इसमें बताना चाहते हैं कि कितनी बार वो विदेशों में गए हैं, किसके बारे में? जीवन की सच्चाई के बारे में जानने के लिए। आगे वो कहते हैं, कभी कुहासे में तुम्हें न देखता भी, किसे न देखता भी, जो हमें अभी हमने पीछे किया है जीवन की ज्योति, छोटी सी जो ज्योति हमने उसके बारे में जाना है कि नन्ही सी आत्मा, कि भले ही मैंने कुहासे, कुहासा क्या होता है? धुंध जिसे कहेंगे, हल्का सा झीना सा पर्दा जिसमें से हम कुछ स्पष्ट नहीं देख पाते, कि भले ही मैंने तुम्हें न देखता भी, न देखा हो, न देखता भी, नहीं देखा मैंने तुम्हें, कब नहीं देखा? जीवन की ज्योति, जीवन छोटी सी नन्ही सी जो मन की आत्मा है उसकी आवाज नहीं सुनी। क्यों नहीं सुनी? क्योंकि जो जीवन में अनेक प्रकार की दुविधाएँ आती है, अनेक प्रकार की उलझने रहती है, उस उलझनों रूपी कुहासे में, उलझनों रूपी धुंध में मैंने कभी तुम्हें शायद ना भी देखा हो, किंतु पर कुहासे की छोटी सी रुपहली झलमल में, परंतु उस पर्दे के, कुहासे यानी धुंध रूपी जो पर्दा है, उस, उसमें मैंने तुम्हें छोटी सी रुपहली, रूपवान, सुंदर, झिलमिल, झलमल, चमकदार, उसमें पहचानता हुआ तुम्हारा ही प्रभामंडल। लेकिन उस उलझन के पीछे मैंने तुम्हारे चमकते हुए प्रभामंडल, तुम्हारे उद्दीप्त जो तुम्हारा आलोक, आलोक है या तुम्हारी जो ज्योति है, रोशनी है, प्रकाश है, उसको मैंने पहचाना है। कितनी बार मैं धीरे, आश्वस्त, अक्लांत, ओ मेरे अनबुझे सत्य कितनी बार, कितनी ही बार मैंने ऐसा किया है, मेरे जीवन में ऐसा, ऐसे पल आया है। धीरे धीरे यानी आराम से, आश्वस्त आश्वस्त का मतलब होता है जब मैं उत्साहित हो जाऊँ या किसी बात पर मुझे भरोसा हो जाए, आश्वस्त हो जाए। अक्लांत यानी अक्लांत यानी बिना थके हुए, क्लांत यानी थकावट भरी, अक्लांत यानी बिना थके हुए, जिसमें जैसे हमारे स्वभाव में ताजगी आ जाती है, थकावट दूर हो जाती है। ओ मेरे अनबुझे सत्य, मेरे मन में अनबुझे जो अब तक खत्म नहीं हुआ है, ऐसा सत्य जिसे मैं जानना चाहता हूँ और अब तक वो समाप्त नहीं हुआ है, उस सत्य को जानने के लिए कितनी बार कितनी बार कवि ने ऐसा किया है कि वो उस सत्य को जो उसके हृदय में हमेशा जलता रहता है, हमेशा हृदय में हमेशा जो विचारों का प्रकाश जलता रहता है, उसे जानने के लिए कितनी ही बार उसने ऐसा किया, ऐसी कोशिश की कि वो भारतीय संस्कृति के बारे में तो पहले से जानते हैं, लेकिन उसके साथ साथ जो विदेशों की चकाचौंध है, जो विदेशी चमकदार वातावरण है, उसकी जो दीप्त झलक है, वो उसके मन में जब आती और वो उसे पहचानने के लिए उसके पास जाने का प्रयास करता, तो इससे क्या होता कि मन में एक विश्वास उत्पन्न होता कि भारतीय संस्कृति ही सबसे अच्छी है, सबसे श्रेष्ठ है, संसार में सर्वोत्तम है। कवि ये कहता है कि यह मेरा अनुभव एक प्रकार का अनबुझा सत्य है जिसे मैं बार बार अनुभव कर चुका हूँ, क्योंकि मेरे मेरे हृदय में अनेक बार ये विचार आया है कि विदेशी संस्कृति और सभ्यता कैसी है, लेकिन अभी भी वो जिज्ञासा शांत नहीं हुई और उस जिज्ञासा को शांत करने के लिए कितनी ही बार उसने प्रयत्न किया, प्रयास किया। इसका मुख्य जो भाव निकल कर आता है वो यही है कि कवि सत्य की खोज में अनेक बार विदेशों में गया, लेकिन वो उसका भटकाव था, भटकन था, वो भटका है उस खोज को, सत्य को पहचानने के लिए, लेकिन अभी भी उसे सफलता नहीं मिली, कहीं भी उसे अपनापन नजर नहीं आया। आगे वो कहते हैं, और कितनी बार कितने जगमग जहाज मुझे खींच कर ले गए कितनी दूर, और कितनी ही बार क्या हुआ, अनेक बार कितने ही जगमग जहाज, चकाचौंध से भरे हुए जो जहाज हैं, वो मुझे खींच कर ले गए। कवि के मन में ये जिज्ञासा उत्पन्न होती कि ये जो जगमग करते हुए बड़े बड़े जो जहाज हैं ये विदेशों की ओर जाते हैं, तो ज़रूर इसके पीछे कुछ कुछ ऐसा होगा जिसे जानना चाहिए। लेकिन और उसको जानने के लिए कवि उन जहाज़ों पर चढ़ा और विदेशों में गया, मुझे खींच कर ले गए कितनी दूर, यानी दूर विदेशों में उसे जाने को मजबूर किया। किसने? जहाज़ों की चकाचौंध ने। उसे लगा कि जहाज इतने जगमग है, चकाचौंध से भरे हुए हैं और विदेशों में ये जा रहे हैं, तो वहाँ भी कुछ जानने के लिए होगा। किन पराये देशों की बेदर्द हवाओं में, कि वो पराये देश जिन्हें वो जानते नहीं थे, ऐसे देशों की बेदर्द, बेदर्द का मतलब होता है क्रूर, वहाँ पर अपनापन उसे नहीं लगा, इसीलिए वो वहाँ के वातावरण को कहता है बेदर्द या क्रूर हवाओं में, अर्थात वहाँ के बेदर्द वातावरण में जहाँ नंगे अंधेरों को और भी उघाड़ता रहता है। कि जहाँ नंगे अंधेरों को, क्या बताना चाहते हैं, जो दुख दर्द वहाँ छिपा हुआ है उस उस अंधकार को, उस दर्द को, उस अंधकार को और भी ज़्यादा उघाड़ता है, अर्थात और भी ज़्यादा सामने लेकर आता है। क्या क्या कहना चाहते हैं वो कि कितनी बार ही वो जहाज़ों पर बैठकर कितनी दूर गए हैं उन पराये देशों में जहाँ पर उसे अपनापन बिल्कुल भी नहीं लगा। वहाँ पर पहुँचने के बाद उसे जो कवि है उसे वहाँ की जो दुख भरा जीवन है, उस जो चकाचौंध के पीछे छिपा हुआ दर्द है वो उसे देखने को मिला या उसको उसे जानने का मौका मिला। तो उसे लगता है कि यहाँ यहाँ यानी भारत से कहीं ज़्यादा बेरहम वातावरण विदेशों में है। इसके बारे में कवि बता रहा है। आगे कहते हैं, एक नंगा तीखा निर्मम प्रकाश। विदेशों में एक नंगा जो ढका हुआ नहीं है, तीखा बहुत तेज, निर्मम, निर्मम का मतलब यहाँ पर क्या है, जो दया से रहित, जिसमें कोई दया नहीं है, ऐसी चमक जिसमें कोई प्रभामंडल नहीं बनते। यानी प्रभामंडल कहाँ बनते हैं, हमारे मन मस्तिष्क पर, लेकिन वो ऐसा प्रकाश है कि उसका कोई प्रभामंडल नहीं बनता, अर्थात वो हमारे हृदय को प्रभावित नहीं करता। एक ऐसा प्रभामंडल वहाँ पर विद्यमान है। वो चमक केवल चौंधियाती है, हमारी आँखों को धुंधला कर देती है, हमारे जीवन ज्योति को नहीं बढ़ाती। वो ऐसी चमक वहाँ की नहीं है जो हमारे ज्ञान को संतुष्ट करे, हमारे विचारों को विराम लगाए। वहाँ की जो ज्योति है, रोशनी है, वो हमारी आँखों को चौंधिया देती है, अर्थात हम सत्य और असत्य कुछ भी जानने के काबिल नहीं बचते। वहाँ पर केवल तथ्य, तथ्य और तथ्य बचते हैं, अर्थात सिर्फ आंकड़े हैं। उन आंकड़ों में भाव नहीं है। क्या बताना चाहते हैं कि वहाँ पर सिर्फ कठोरता है, सिर्फ तथ्य है, तथ्यों के साथ भाव नहीं है, अपनापन नहीं है। आगे कहते हैं, कितनी बार मुझे खिन विकल संत्रस्त, कितनी बार, कि कितनी ही बार मुझे, खिन का मतलब है कि मुझे खिन किया, मन उदास हुआ, व्याकुल हुआ, दुखी हुआ। कैसे? जैसे त्रस्त होता है डरना, संत्रस्त यानी डर से कांपना, दुखी होना। कितनी ही बार उस चकाचौंध ने, चौंध से मैं कितनी ही बार बेचैन हुआ, व्याकुल हुआ और दुखी हुआ, और कितनी ही बार मेरे जीवन में ये पल आए हैं। इसमें क्या बताना चाहते हैं यहाँ पर कवि? कवि ये कहना चाहते हैं कि उसकी भावनाओं को इससे चोट पहुँची, उसके मन में जो चकाचौंध या जो विदेशी सभ्यता के प्रति आकर्षण था, वहाँ पर जाकर उन्होंने देखा कि उस विदेशी सभ्यता के पीछे कुछ भी अपनापन नहीं है। जो भारत में उसे मिला था, वैसा कोई अपनापन उसे प्राप्त नहीं हुआ। अपितु वहाँ जाकर उसे खिन खिन होना पड़ा, दुखी होना पड़ा, व्याकुल होना पड़ा। क्यों? क्योंकि वहाँ की सभ्यता की सच्चाई कुछ और है। वहाँ जो सभ्यता है, उस उस, उसकी सच्चाई, उसकी वास्तविकता कुछ अलग है। वो क्या है? वहाँ पर जो अंधकार फैला है, अर्थात कैसे अंधकार फैला है? विचारों का अंधकार। वहाँ पर एक तीखापन है जो हृदय को प्रताड़ित करता है। वहाँ पर जो दिखने वाली चकाचौंध है वो निर्मम है, उसमें मानवीय मानवीयता के भाव नहीं है। अर्थात बताना चाहते हैं, जो भारतीय सभ्यता और संस्कृति में मानव के प्रति प्रेम का भाव है, वो भाव कहीं बाहर जाकर कवि को देखने को नहीं मिलता। इसमें कवि यही कहना चाहते हैं कि हमें अपने वास्तविक जो हमारी भारतीय सभ्यता और संस्कृति है, इन जीवन मूल्यों को पहचानना चाहिए और विदेशी चकाचौंध में अपनेपन को ढूँढने का प्रयास नहीं करना चाहिए, क्योंकि वहाँ पर अपनापन नहीं है, केवल चकाचौंध है और वो चकाचौंध केवल हमारी आँखों को धुंधला करती है, हमारी आँखों को चौंधियाती है, इसके अलावा वहाँ पर कुछ भी नहीं है। थोड़ी सी कविता में हो सकता है आपको समझने में दिक्कत आए, लेकिन उम्मीद करती हूँ कि एक से दो बार जब आप इसे करेंगे तो आप इसे आसानी से समझ पाएँगे। इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद।